आज की वीडियो में बताने वाला हूँ 60,000 रुपे के अंदर मिलने वाले लैप्टॉप्स जिन पर आप अपना वीडियो एडिटिंग और कॉंटेंट क्रेशन का करियर स्टार्ट कर सकते हैं देखो Amazon और Flipkart पर सेल चल रही है तो अगर आप लोग वीडियो एडिटिंग लैप्टॉप लेना चाहते हो अंडर 60,000 तो ये वीडियो काफी यूसफुल रहने वाली है आपके लिए और अगर आप लोग डिटेल में समझना चाहते हो कि लैप्टॉप खरीते वक्त किन किन क वीडियो को एडिट कर सके और प्रॉक्सी बनाकर 4K वीडियो को भी एडिट कर सके प्रॉक्सी कैसे बनाई जाती है आप मेरी ये वाली वीडियो देख सकते हैं पहला लैप्टॉप हमारा आता है Acer की तरफ से Acer Aspire 7 इसके अंदर प्रॉक्सेसर आता है Intel का i5-12450H यानि कि इसके अंदर आपको 8 कोर्स मिल जाते हैं 4P कोर्स, 4E कोर्स, ग्राफिक कार्ड यहाँ पर रहने वाला है NVIDIA का RTX 3050 4GB का जो की चलता है 60W पर RAM यहाँ पर आपको pre-install मिलती है 16GB की जिसे आप future में expand करके 32GB तक ले जा सकते हैं उसी के साथ में SSD यहाँ पर pre-install मिलती है 512GB जिसे आप expand करके 1TB तक ले जा सकते हैं डिस्प्ले यहाँ पर मिलती है 15-inch की full HD जो की चलती है 144Hz refreshing rate के साथ और ports की यहाँ बात करूँ तो यहाँ पर आपको तीन type A port 3.2 वाले मिलते हैं और एक type C port मिलता है उसी के साथ एक HDMI port और एक Ethernet port Wi-Fi और Bluetooth standard है सभी laptops में इसलिए मैं उसको बारवर नहीं बताऊंगा कि सारे laptops में Wi-Fi और Bluetooth हैं की नहीं क्योंकि standard है इस price के अंदर आपको Wi-Fi Bluetooth दोनों मिल जाते हैं price इसका currently चल रहा है 52,990 रूपीज और क्योंकि अभी sale भी चल रही है discount अच्छे मिल रहे है तो यह laptop आपको somewhere between 50,000 और 51,000 के बीच में मिल जाएगा link इसका मैंने नीचे description box से डाल दिया है affiliate link है महां से purchase कर सकते हो अगला laptop हमारा होने वाला है Lenovo Lock इसके अंदर आपको मिलेगा Intel का i5 12,450HX that means इसके अंदर आपको 8 cores मिलेंगे 4P cores, 4E cores और देखो 12,450H वाले जो processor है उससे slightly better performance निकाल के आपको देगा graphic card यहाँ पर मिलने वाला है 4GB का Nvidia RTX 2050 जो की चलेगा 65W पर RAM यहाँ पर मिलने वाली आपको pre-installed 24GB की DDR5 वाली जो की 4800MHz पर चलती है SSD यहाँ पर आपको मिलेगी 512GB जिसे आप expand करके 1TB तक ले जा सकते हैं display यहाँ पर मिलती है 15.6 inches की full SD display जिसका refreshing rate रहने वाला है 144Hz का ports यहाँ पर आपको 3 USB Type-A port 3.2 वाले मिलेंगे एक USB Type-C port रहने वाला है यहाँ पर एक HDMI port जिस पर आप 8 के monitor लगा सकते हो 60Hz के panel वाला साथ ही में Ethernet port, Bluetooth, Wi-Fi यहाँ पर भी आपको मिलने वाला है most of the time यह laptop आपको 65,000 और 65,000 अबाव मिलता है पर इस sale के अंदर यह आपको पढ़ रहा है 60,190 रुपीज का और अगर आपके पास SBI का card है तो यहाँ तो crazy discount मिला हुआ है 8,250 रुपीज का तो यह laptop आपको पढ़ने वाला है 51,940 रुपीज का which is absolutely a deal breaker तीसरा laptop जो इस budget के अंदर रहने वाला है वो है MSI brand का MSI Thin 15 यह laptop भी आपको मिलता है Intel i5 12,450H के साथ यानि इसके अंदर भी आपको 8 course मिलते हैं 4P course, 4E course Graphic card इस laptop के अंदर मिलता है NVIDIA का RTX 3050, 4GB का जो की चलता है 45W पर 16GB की pre-installed RAM भी मिल जाती है जिसे आप future में expand करना चाहो तो 64GB तक लेजा सकते हो NVMe SSD scanner pre-installed मिलती है 512GB की जिसे आप future में expand करके 4GB तक लेजा सकते हैं साथी में display यहाँ पर रहने वाली है 15.6 inch की IPS panel वाली full SD display जो की चलती है 144Hz पर ports की बात की जाए तो यहाँ पर आपको 3 USB Type-A 3.2 ports मिलते हैं और एक Type-C port मिलता है एक HDMI port एक Ethernet port भी मिलता है price इसका पढ़ रहा है 50,990 रुपीज और अगर आपके पास SBI का credit card है तो यहाँ पर आपको 5-6,000 रुपय का discount देखने के मिल रहा है 45,000 के आज-पास का आपको यह laptop पढ़ जाएगा इस sale के अंदर चौता laptop हमारा रहने वाला है Asus की तरफ से Asus VioBook 16X यहाँ पर भी आपको मिलने वाला है Intel का i5 12,450H, 8 cores, 4P cores, 4E cores Nvidia का graphic card है यहाँ पर 4GB का RTX 2050 जो की चलता है 65W पर Pre-install मिलने वाली है 16GB की RAM जिसे आप upgrade करके 24GB तक ले जा सकते हो 512GB के SSD भी यहाँ देखने को मिलती है Display यहाँ पर मिलती है 16-inch की Full HD Plus डिस्पले जो की 60Hz पर चलती है और यह display ना 100% sRGB वाली मिलने वाली है आपको यहाँ पर मिलते हैं 3 USB Type-A, 1 USB Type-C उसी के साथ में 1 HDMI port, 1 Ethernet port, Bluetooth, Wi-Fi यहाँ पर भी आपको देखने को मिलता है इसका price पढ़ रहा है 57,000 और यहाँ पर भी आपको discount देखने को मिलेगा अगर आपके पास SBI का credit card है इस budget का आखरी laptop रहने वाला है from the brand HP इसका नाम है HP Victus Gaming, यह laptop भी मिलता है Intel के i5-12450H के साथ 8 course, 4P course, 4E course मिलते हैं इसमें बात करूँ अगर graphic card की तो यहाँ पर आपको मिलता है RTX 2050 4GB का, जो की चलता है 50 watts पर graphic card में यह laptop थोड़ा सा पीछे रहा जाता है अपने बाखी के competitors के साथ, लेकिन यह laptops उनके लिए है, जो की Metro Cities से बाहर रहते हैं, HP ही consider करते हैं क्योंकि जो बाहर रहते हैं, Metro Cities से, उनके लिए concern रहता है कि customer service center उनको मिलेंगे की नहीं मिलेंगे, तो वहाँ पर जो HP brand का value है वो बाखी के जो laptops हैं, उनसे बढ़ जाता है अब बात करो RAM की तो यहाँ पर आपको मिलती है RGB की RAM, जिसे आप expand करके 16GB तक ले आ सकते हो, 512GB की NVMe SSD भी इसमें मिल जाती है, उसी के साथ में जो यहाँ पर display दी गई है, वो एक IPS पैनल की display है, 144Hz पर चलती है, Full HD display और 15.6 इंजिस की है, ठीक है, बात करो अगर ports की, तो यहा 24,480 रुपीज का, और अगर आपके पास SBI का credit card है, तो यह आपको laptop पढ़ जाता है, 51,500 रुपीज का, which is a great deal, considering the brand value, तो यह वो laptop से जो आपको 60,000 रुपे के अंदर मिल जाएंगे, और अगर आप bank offer वगरा लगाएंगे, तो यह आपको और भी सस्ते पढ़ जाएंगे, सा इस रेट लिंक भी है, तो थोड़े बहुत मेरी भी earning हो जाती है, और थोड़े बहुत motivation मी मिल जाती है, इस तरीके की वीडियो बनाने की, मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ, सुमिठ अकर, signing off.